नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, भारत में जो सबसे बड़ा reclining statue of Buddha है, ये कुछ समय पहले इसकी इनॉग्रेशन होने वाली थी, लेकिन because of the COVID nineteen pandemic ये काफी ज्यादा डिले हो चुकी थी। अब ये रिसेंटली सुर्खियों में आया, आज से लगभग एक हफ्ता पहले की बात है। यहाँ पर ये लेटेस्ट अपडेट जो सामने आया है वो ये है कि India's largest reclining statue of Lord Buddha to be open for devotees next year. Now ये तो चलो ठीक है कि अगले साल ये श्रद्धालुओं के लिए खुल जाएगा, ये तो बहुत अच्छी बात है और बहुत सारे लोग इसको जाकर विजिट कर पाएंगे, that's a very very good thing. लेकिन जो यहां पर हम लोग बात करना चाहते हैं वो ये है कि पहली बात तो ये जो reclining buddha है इसका मतलब क्या होता है। यूपीएससी अक्सर इस तरह के सवाल आपसे पूछती रहती है कि जो बैठी हुई मुद्रा है उसका क्या मतलब है, और उसमें भी अगर हाथ ऐसे हो, अगर हाथ ऊपर को हो, नीचे को हो, तो उनके क्या क्या मतलब है। और जो कि जो बैठी हुई मुद्राएं हैं ये काफी कॉमनली हमें देखने को मिलती हैं, लेकिन जो ये बुद्ध जो यहाँ पे लेटी हुई मुद्रा में है ये बहुत ही कम कॉमनली देखने को मिलता है। इसके बारे में चर्चा भी करूंगा कि भारत में हमें इसके जो और अन्य स्टैचूज हैं ये कहां कहां देखने को मिलते हैं, ऑल्सो दुनिया भर में इसके जो स्टैचूज हैं वो हमें कहां कहां देखने को मिलते हैं। बात करेंगे इन सभी चीजों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Unacademy ने अपने स्टोर्स को ओपन कर दिया है। इसको अगर आप लोग दिल्ली में रहते हैं तो बहुत ही आसानी से विजिट कर सकते हैं। ये मेट्रो पिलर नंबर 121 के पास आपको जाके मिल जाएगा। और अगर आप लोग चाहते हैं कि Unacademy का एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली स्टोर को विजिट कीजिए, हमारी टीम आपको वहां पे गाइड और हेल्प कर देगी। इसके साथ ही में अगर आप लोग अपनी टेस्ट सीरीज Unacademy से परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे प्रीलिम्स एवं सीसैट की टेस्ट सीरीज Unacademy आपके लिए लेकर आया है, जिसमें एनरोल करते टाइम आपको यूज करना होगा कोड ANIUPSC और छह महीने का जो सब्सक्रिप्शन है ये आपको मिलेगा इतने दाम में, और बारह महीने का जो सब्सक्रिप्शन है ये आपको मिलेगा इतने दाम में। अगेन इसकी रेटिंग्स काफी अच्छी आई हैं, सो अगर आप लोग बाईस या तेईस की तैयारी कर रहे हैं तो please do not forget to enroll in this test series. Also Unacademy आपके लिए नेशनल लेवल का स्कॉलरशिप टेस्ट आयोजित कर रहा है जो कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मार्च को होने वाला है। यूजिंग the code ANIUPSC आप इसमें जाकर के एनरोल कर सकते हैं। राइट, सो सबसे पहले हम बात करते हैं कि दुनिया में इसके जो reclining buddha के स्टैचूज हैं हमें कहां कहां देखने को मिलते हैं। Now obviously पूरा ब्यौरा मैं आपको नहीं देने वाला क्योंकि ये बहुत ज्यादा स्टैचूज देखने को मिलते हैं। भारत में हालांकि अगर आप देखेंगे तो reclining buddha के स्टैचूज बहुत ही कम थे, लेकिन दुनिया भर में खास रूप से अगर आप बात करते हैं थाईलैंड की, अगर आप बात करते हैं मलेशिया की और इंडोनेशिया की, तो यहां पर बहुत सारे आपको reclining buddha के स्टैचूज देखने को मिल जाते हैं। ये वाली जो फोटो आप देख पा रहे हैं ये आपको देखने को मिलता है साउथ ईस्ट एशिया का एक जाना माना देश जिसका नाम है कंबोडिया। वहां पर आपको ये reclining buddha का स्टैचू देखने को मिल जाता है। यहां पे देखिए कि बुद्धा ऑलमोस्ट सो चुके हैं, यानी कि वो अपनी कोहनी पर नहीं है, यहां पर एक पिलो दिया गया है, एक सिरहाना दिया गया है जहां पर वो ऑलमोस्ट सो चुके हैं। ये वाला जो अगेन आपको देखने को मिलता है ये तो काफी इंटरेस्टिंग है, बल्कि ये आपको यूएसए में जो टेक्सास नामक उनका प्रांत है वहां देखने को मिलता है टेक्सास में। अगेन यहाँ पर भी बुद्धा के यहाँ पर सर के नीचे एक पिल्लो की जैसे चीज बनाई हुई है और यहाँ पर भी बुद्धा ऑलमोस्ट सो रहे हैं। एक और जो यहाँ देखने को मिलता है, ये यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ बुद्ध की जो आंखें हैं ये आंखें खुली हुई हैं और यहाँ पर जो इनको सपोर्ट है ये अपनी कोहनी से सपोर्ट ले रहे हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा reclining buddha माना जाता है और इसकी जो लेंथ है ये दोस्तों 600 फीट की लेंथ है और ये म्यांमार में बनाया गया है। तो ये उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया था और इससे बड़ा reclining buddha आज दिन तक हमें दुनिया में देखने को नहीं मिला है। सो ये मैंने आपको इसलिए दिखाया है बताने के लिए कि ऐसा नहीं कि बुद्ध के जो reclining buddha के स्टैचूज हैं ये केवल भारत में ही है, ये दुनिया में कई सारे अलग-अलग देश भी इसको बना रहे हैं। इनफैक्ट वेरी इंटरेस्टिंगली अगर आप देखेंगे पाकिस्तान का जो खैबर पख्तूनख्वा के नाम से प्रांत है वहां पर भी आपको भमला बुद्धा परिनिर्वाण पोजीशन में देखने को मिलते हैं। इस पोजीशन की चर्चा मैं आगे जाके करूंगा वीडियो में। यहां पर जो बमला बुद्धा है ये आप वेरी क्लियरली देख सकते हैं, यहां पर भी बुद्ध बेसिकली ऑलमोस्ट सोती हुई मुद्रा में आपको देखने को मिलते हैं, which dates back to the second century AD and it is also considered one of the oldest statue of its kind in the world. Now very interestingly इसको लेकर एक और कहानी सामने आई थी, बिकॉज पाकिस्तान जो है वो इस्लाम को मानता है, तो वहां के जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो बेसिकली इस बुद्धा की इस पूरी की पूरी मुद्रा को प्रिजर्व करने में इंटरेस्टेड नहीं है और ये यहाँ पर इसकी जो मेंटेनेंस है वो पाकिस्तान में देखने को नहीं मिल रही है। खैर, केवल ये आपको दिखाना था कि जी हाँ, ये अलग-अलग देशों में देखने को मिलता है। अगर बात करें कि क्या भारत में ऑलरेडी कोई reclining buddha देखने को मिलता है, तो जी हाँ, भारत में भी अगर आप देखेंगे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो कि अजंता की है, उसमें जो केव नंबर 26 है वहां पर आपको 24 फुट लंबा और 9 foot tall sculpture of the reclining Buddha देखने को मिल जाता है। ऐसा कहा जाता है कि ये शायद 5वीं सदी के अंदर बनाया गया था। ये वाली फोटो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये वो वाली फोटो है जो कि अजंता केव में आपको 26 नंबर केव में देखने को मिलती है। यहाँ पर भी बुद्ध जो है वो सोती हुई मुद्रा में, रिक्लाइनिंग मुद्रा में आपको देखने को मिलते हैं। ना इसमें इसको, अ, समझाने के लिए बल्कि एक यहाँ पर नासिक के रहने वाले एक रिस्टोरर हैं, एक रिसर्च फोटोग्राफर प्रसाद प्रवार हैं, उन्होंने यहां पर कहा it shows the Buddha reclining on his right side and behind him are two sala trees. इसके साथ ही में जो बुद्धा का जो स्टैचू है उसके बेस पे इनके बेगिंग बाउल यानी कि भीख मांगने वाला जो कटोरा है वो है, एक वाटर पिचर है और साथ में वॉकिंग स्टिक आपको देखने को मिलती है। नीचे जो इनके डिसाइपल्स हैं वो बेसिकली यहां पर इस चीज को लेकर मोन कर रहे हैं कि बुद्ध जो है वो अब मर चुके हैं, लेकिन जो सेलेस्टियल बींग्स जो ऊपर है वो यहाँ पे दिखा रहे हैं on top rejoicing in anticipation की बुद्धा जो है वो अब हेवन में आने वाले हैं अपनी डेथ के बाद। तो ये एक बहुत ही अच्छा आप कह सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन एक रिप्रेजेंटेशन है जो कि बुद्ध का हमें अजंता केव में reclining buddha का देखने को मिलता है। इसके अलावा एक और भी है दोस्तों जो कि भारत में देखने को मिलता है और ये वही इलाका है जहां पर एक्चुअल में माना जाता है कि बुद्ध की मृत्यु हुई थी। बुद्ध ने मृत्यु वर्ड यहाँ पे यूज करना गलत होगा बिकॉज जो वर्ड होता है वो परिनिर्वाण का होता है, तो जहां पे बुद्ध ने परिनिर्वाण को अटेन किया था ये वाली जगह है कुशीनगर की जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ती है, where the Buddha actually attain parinirvana has a 6 metre long red sandstone monolith statue of the reclining Buddha inside the parinirvana stupa. तो अगर आप कुशीनगर से वाकिफ होंगे तो आपको मालूम होगा कि वहां पर परिनिर्वाण का स्तूप भी है और वहां पर आपको बुद्ध इस पोजीशन में देखने को मिल जाते हैं।
नाउ जो अब हमारे सामने आया है वो ये वाला है, जो बुद्धास का largest reclining statue, it is being made in Bodh Gaya, और ये वाली खबर सामने आई है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। नाउ ये वाला जो स्टैचू है ये 100 फीट का है। नाउ ये वाला जो स्टैचू है ये भारत का सबसे बड़ा स्टैचू भी है और ये स्टैचू खास दो कारणों से बन जाता है। पहला ऑब्वियसली इसका साइज, इसका आकार, और दूसरा यह है कि जिस तरीके से बुद्ध को इस यहाँ पे डिपिक्ट किया गया है ऐसा भारत में नॉर्मली नहीं होता है, इसीलिए ये वाला स्टैचू काफी खास बन जाता है। तो ये वाला जो giant 100 foot fibre glass statue है, it has been built over 3 months by a team of 22 artisans in Kolkata. और एक यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मुझे फिलहाल नाम याद नहीं आ रहा, I think Buddhist welfare organisation के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन है जिनको ये आर्टिजन्स, ये कारीगर बिलोंग करते हैं, जो कि यहाँ पर इस पूरी की पूरी स्टैचू को, प्रतिमा को बनाने में रिस्पॉन्सिबल रहे। अगर बात करें कि ये reclining buddha represent क्या करता है, मैंने आपको पहले भी बताया कि ये बेसिकली represent करता है परिनिर्वाण के बारे में, तो ऑलमोस्ट वही है। The Buddha during his last illness about to enter parinirvana, the stage of great salvation after death that can only be attained by enlightened souls. तो बुद्धा का आपको मालूम होगा कि अलग-अलग यहाँ पे स्टेजेस है बुद्धा की लाइफ के। तो पहले उनका बर्थ हुआ, उसके बाद ग्रेट डिपार्चर जब वो अपना घर बार छोड़ के जाते हैं, उसके बाद जब वो ध्यान लगाते हैं और उसके बाद यहाँ पर निर्वाण अटेन करते हैं, ठीक है, और उसके बाद जब अपना पहला सरमन देते हैं जिसको कि हम लोग धम्मचक्र परिवर्तना बोलते हैं, एंड फाइनली जब उनकी डेथ, जिसको कि नॉर्मली रिलीजियस कॉनोटेशंस में डेथ नहीं कहा जाता, परिनिर्वाण ही कहा जाता है, ये वाला उनका फाइनल स्टेज होता है। तो यहाँ पर जो ये reclining buddha है ना, ये एक तरीके से परिनिर्वाण को ही represent करता है। The Buddha's death came when he was 80 years old in a state of meditation in Kushinagar in eastern Uttar Pradesh, close to the state's border with Bihar. तो कुशीनगर की लोकेशन भी काफी इंपॉर्टेंट है। ये अगर यूपी का डिस्ट्रिक्ट वाइज मैप है, so as you can see over here, ये वाला एरिया है कुशीनगर का, जो कि यहाँ पर, जहां पर माना जाता है कि इनकी, इन्होंने परिनिर्वाण को अटेन किया था और ये बिहार के साथ बॉर्डर पे लगता है और ये ये वाला जो एरिया है काफी इंपॉर्टेंट माना जाता है। नाउ ये स्टैचू क्या कुशीनगर में लाया जा रहा है? तो जी नहीं, स्टैचू जो है ये कुशीनगर में नहीं लाया जा रहा, ये बल्कि लाया जा रहा है Bodh Gaya में। Bodh Gaya वो वाला एरिया माना जाता है जहां पर बुद्ध ने निर्वाण अटेन किया था। It will soon house his largest reclining statue, 100 feet long, 30 feet high. Bodh Gaya is the most important of the four main pilgrimage sites जो कि गौतम बुद्ध की लाइफ से जुड़ी हुई हैं। बाकी आप देख सकते हैं कुशीनगर है, लुम्बिनी है, सारनाथ है, जिसमें से कुछ जो है नेपाल में है, कुछ जो है भारत में है। आपको बता दूं ये पूरी की पूरी जो कहानी यहाँ पर करी जा रही है, बुद्धिस्ट का जो हम लोग सर्किट, पिलग्रिमेज सर्किट हमने बनाया था उसके तहत किया जा रहा है। आपको याद करवा दूं कि कुछ समय, कुछ साल पहले हमारे देश के द्वारा स्वदेश दर्शन स्कीम को शुरू किया गया था, जिसमें कि हम लोग कुल मिला के 12 सर्किट्स को बनाने जा रहे हैं। उन 12 सर्किट्स में से एक सर्किट जो है वो बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज सर्किट है और उसी बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज सर्किट के तहत ये सारे यहाँ पे कामकाज किए जा रहे हैं। तो जो बुद्धिस्ट सर्किट है वो पूरा का पूरा रूट फॉलो कर रहा है। आप यहाँ पे देखिए कि ये आपका जो लुम्बिनी है, देन यहाँ पर आपका कुशीनगर है, यहाँ पर आपका सारनाथ है, यहाँ पे आपका श्रावस्ती है, देन यहाँ पर आपका Bodh Gaya है, यहाँ पे राजगीर है, यहाँ वैशाली है। सो कई सारे एरियाज को कवर किया गया है और इसी में कुशीनगर के एरिया को कवर किया गया और गया के एरिया को कवर किया गया जहां पर आपका ये वाला स्टैचू बनने जा रहा है।
Now coming back to the iconographic representation की ये जो लेटे हुए बुद्ध हैं, जो महापरिनिर्वाण में जो बुद्ध हैं, ये क्या यहाँ पे सिंबलाइज करते हैं? तो यहाँ पर एक बुद्धिस्ट स्कॉलर हैं प्रोफेसर रविंद्र पंत, जो कि फॉर्मर वाइस चांसलर रह चुके हैं नव नालंदा महाविहारा यूनिवर्सिटी बिहार में। तो इन्होंने कहा कि Mahaparinirvana of the Buddha is supposed to be a very important event which happened in Kushinagar. ये केवल एक डिमाइस नहीं है, मतलब केवल किसी की मृत्यु नहीं है, ये कहा जाता है कि it is the great demise, यानी कि एक ऐसा टाइम था, एक ऐसा इवेंट था उनकी लाइफ में जिसके बाद उनके पास कोई रीबर्थ नहीं था, उनका पुनर्जन्म नहीं होने वाला था। So it is his final going away. और ये चीज काफी ज्यादा मान्यता रखती है बुद्ध धर्म के लोगों के लिए और बुद्ध धर्म के अपने आप के लिए बताने के लिए कि इस तरीके से बुद्ध का जो साइकिल था वो यहाँ पर खत्म होता है। आइकोनोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन में कुछ और भी चीजें हैं जो कि यहाँ पर कहा जाता है कि it is meant to show that all beings have the potential to be awakened and be released from the cycle of death and rebirth. ये भी एक यहाँ पर मान्यता है जो कि कही जाती है। But again as I told you कि इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखना है, एक तो कि ये महापरिनिर्वाण को डिपिक्ट करता है, दूसरा ये कोई ऐसी वैसी डिमाइस नहीं बल्कि ये ग्रेट डिमाइस मानी जाती है। और भी कई सारी मुद्राएं हैं, हमने कई बार इसकी चर्चा करी है, आपने यूपीएससी में सवाल देखे होंगे जैसे Sarnath where Buddha gave his first sermon, stone statue has a hand gesture called the Dharma Chakra Mudra. Now ये धर्म चक्रा मुद्रा क्यों है? बिकॉज यहाँ पे पहला इन्होंने सरमन दिया था और उसको धर्म चक्र परिवर्तन ही कहा जाता है। Mahabodhi temple Buddha is sitting in the Bhumi Sparsh Mudra, जहां पे उनका एक हाथ जो है it is pointing towards the ground. So ये अलग अलग मुद्राएं हैं, अभय मुद्रा हुई और भी बहुत सारी मुद्राएं हैं जो कि हमने देखी, बट ये वाली जो मुद्रा है, जो लेटने वाली मुद्रा है, ये हम पहली बार देख रहे हैं। इंटरेस्टिंगली आपको बताना चाहूंगा इसमें एक और चीज कि भारत में जो स्टैचू बन रहा है इसमें बुद्ध लेटी हुई मुद्रा में है, लेकिन जो इन्होंने यहाँ पे सहारा लिया हुआ है ये अपनी कोहनी का सहारा लिया हुआ है, इनको कोई पिल्लो यहाँ पे नहीं, कोई सिरहाना यहाँ पे नहीं दिया गया है, ये इनको इनकी खुद की कोहनी के सहारे के माध्यम से इनको यहाँ पे लिटाया गया है। तो ये अगेन काफी खास है जो कि भारत में बनने जा रही है, और क्योंकि इतने बड़े पैमाने पर, इतने बड़े लेवल पे बनाई जा रही है, इसीलिए और खास बन जाती है। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। कुछ और भी आपके इनपुट है तो डेफिनेटली हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। जाने से पहले बता दूं कि Unacademy पर अगर आपको कोई भी कोर्स परचेज करना है तो आप लोग ANIUPSC कोर्स परचेज का कोड इस्तेमाल करते हुए कोर्स को परचेज कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। यूपीएससी का जो प्राइस है ये बावन हजार के आसपास का है, इसके ऊपर भी आपको डिस्काउंट्स अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसमें आपको एडिशनल बेनिफिट्स जैसे कि मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और बीस किताबें भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। साथ ही में ये वाले बैचेस Unacademy टीम के द्वारा और मेरे द्वारा आपको ये वाले बैचेस उपलब्ध करवाए जाएंगे। On that note I take your leave. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.